नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दूस विवेक और स्वागत कर दो मेरे यूटूब चैनल में जिसका नाम है वीडी गैजेस चैनल पर नए हो तो अब भी सब्सक्राइब करो लेटेस्ट वीडियो के लिए दोस्तों मेरे हाथ में Amazon बेसिक्स का 50 इंच का ट्राइपोड तो यह प्रोड़क्त मिलता है आपको काटन पैकेजिंग में जिसके उपर आपको प्रोड़क्त डीटेल्स और स्पेसिफिकेशन्स में लेगे साथ में उपर की तरफ आपको Amazon का लोगो दिखेगा याने की यह प्रोड़क्त जेन्यून प्रोड़क्त है Amazon बेसिक्स की तरफ से के लिए दूसरी तरफ चेन मिलता है लोग अनलोग परपोस के लिए अगर इसका फैब्रिक देखा जाए तो यह रेंड प्रोटेक्टिव फैब्रिक के साथ आपको मिलता है तो दोस्तों इतनी देर से आप जो वेट कर रहे थे प्रोड़क्त देखने का वो फाइनली अन्बॉक्स हो चुका है आपके सामने है अज़न बेसिक्स का 50 इंच का ट्राइपोड सामने की तरब आप देख सकते हो इसमें अमेज़न का लोगो आपको देखने को मिलता है दोस्तों यह प्रोड़क्त आपको मिलता है ऐलुमिनियम मटेरियल के साथ यह प्रोड़क्त को जितना लाइट वेट बनाता है उतना ही म लेवल एड़ेस्ट करना है त्राइपोड का तो आप यह रेफरेंस स्पिरिट लेवल से आसानी से लेवल एड़ेस्ट कर सकते हो दोस्तों अगर लेंध की बात करें तो यह ट्राइपोड आपको मिलता है 50 इंच या फिर 127 सेंटिमिटर के एड़ेस्टेबल लेक्स के साथ इसके 3 लेक्स से जिसमें 3 हॉलो पाइपस है जो help करते है इसका लेंध एड़ेस्ट करने में यह तीनो लेक्स पे तीन तीन लॉक लगे हुए हर तीन पाइप के लिए जो की एक प्लास्टिक मेकैनिजम में जो की बहुत ईजी है लॉक और अनलॉक परपस के लिए दोस्तों ट्राइपॉड की सबसे ऊपर पाइन के साइड में आपको एक नॉब मिलता है जिसकी हल्प से आप पाइन एंगल कर सकते हों आपका मोबाइल या पिर डाइसलर आपको अप रखना आ दाउं रखना उस नॉब की हैंसे आप एडसेस कर सकते हो उसके नीचे एक दूसरा नॉब है जिसकी help से आप DSLR या फिर mobile का angle जो है degree rotation वो adjust कर सकते हो दोस्तो इसके नीचे आप देखोगे तो आपको और एक नॉब मिलेगा जिससे आप tripod का जो extra length होता है वो भी adjust कर सकते हो दोस्तो ट्राइपोड के साथ मुझे mobile holder नहीं मिला मैंने अलग से purchase किया इसका यहां पर mounting point होता है जो आप tripod पर mount कर सकते हो दोस्तो आपको doubt होगा कि mobile holder DSLR ट्राइपोड पर कैसे mount करना है तो यह बहुत easy process है आपको कुछ नहीं करना है आपको बस mobile holder का जो जहापे फ्रेट्स बने है उसको जो screw है उसके ऊपर tight करना है mobile holder को mount करने का एक और तरीका है जो है pan को निकाल के फिर उसके अंदर का जो screw होता है उसको tight करके mobile holder को mount करना वो भी एक आसान तरीका है mobile holder mount करने के लिए दोस्तो mobile mount करके tripod को कैसे operate करना है यह मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा दोस्तों यह tripod के कुछ photos मैंने attach के hope करता हूँ कि आपको वो पसंद आएंगे अगर आपको यह वीडियो पसंद आयो तो लाइक जरूर करना comment में अपने opinions बताना और others के साथ यह वीडियो शेयर करना अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया तो अभी subscribe करो bell icon को press करो ताकि मेरे latest वीडियो सबसे पहले आप देख सो